Hello friends, welcome back to my channel simple living and cooking. आज मैं आपके साथ masala Sweet Corn की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ।
मॉल जैसा मसाला कॉर्न हम घर पे कैसे बनाएँगे वो मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊँगी। ये बहुत क्विक और इजी रेसिपी है और इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। सबसे पहले हम एक पैन को गरम करेंगे और फिर उसमें हम Sweet Corn डालेंगे। यहाँ पे मैंने 1.5 कप boiled Sweet Corn लिया है।
फिर उसमें हम टू टेबलस्पून बटर डालेंगे। यहाँ पे मैंने नॉर्मल बटर का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो यहाँ पे गार्लिक बटर भी डाल सकते हैं।
बटर डालने के बाद हम इसको लगभग दो से तीन मिनट सौटे करेंगे और फ्लेम को बिल्कुल मीडियम पे रखेंगे। मैं अपने चैनल पे Sweet Corn की और भी बहुत सारी रेसिपीज़ पहले शेयर कर चुकी हूँ। अगर आपने उसे अभी तक नहीं देखा है देन मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया हुआ है आप वहाँ से उसे देख सकते हैं। बटर अच्छे से मेल्ट हो चुका है। अभी हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इस Sweet Corn को हम एक बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे। बटर डालने से हमारे कॉर्न में बहुत अच्छा बटरिंग फ्लेवर आता है। अभी हम इसमें वन टीस्पून रेड चिली पाउडर डालेंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पे रेड चिली पाउडर डाल सकते हैं। हाफ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर डालेंगे। वन टीस्पून Green salt डालेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे नॉर्मल सॉल्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। वन टीस्पून चाट मसाला डालेंगे और फिर इसमें आधा नींबू का रस निचोड़ लेंगे। फिर इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद ये सर्व करने के लिए बिल्कुल तैयार है। आप भी ये रेसिपी अपने घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए और अपना अनुभव मेरे साथ कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर कीजिए। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो then please like, share and subscribe my channel and don't forget to press the bell icon. Thanks for watching.